अब मार्केट में आए हैं George Soros, एक ऐसे पर्सन है जिन्होंने इंडिया, इंडियन इकोनॉमी के रिलेटेड, इंडिया के डेमोक्रेटिक होने के रिलेटेड एंड साथ ही साथ मोदी जी और अदानी जी के रिलेटेड नेगेटिव कमेंट्स दिए हैं वर्ल्ड फोरम में। क्या इस नेगेटिव कमेंट्स की वजह से इंडियन stock market में मेजर क्रैश आ सकता है? सिंपल लैंग्वेज में समझने की कोशिश करते हैं, बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा और लाइक अभी से ही कर दीजिए। सबसे पहले हमें यह समझना पड़ेगा कि George Soros आखिरकार है कौन। 1997 में इन्होंने बहुत मेजर शॉर्ट किया था थाई बात को एंड मलेशिया रिंगिट को, जिसके बाद इन्होंने बहुत मेजर पैसा भी कमाया था और ये फेमस हो चुके थे इकोनॉमिक वॉर क्रिमिनल के नाम से। ये बेसिकली क्या होता है, एक ऐसी इकोनॉमी जो थोड़ी सी वीक है और जो वहां पे स्टेटस को चल रहा होता है उसके अगेंस्ट में नेगेटिव कमेंट्स देते हैं और उसकी करेंसी को शॉर्ट करते हैं। तो ये मेजरली करेंसी को शॉर्ट करते हैं पहले और बाद में मार्केट में आके उसके रिलेटेड नेगेटिव कमेंट्स देते हैं, और क्योंकि अब ये इतने फेमस हो चुके हैं इनकी बात को तवज्जो दिया जाता है। इन्हें even master manipulator of a global order भी कहा जाता है। आज के दिन ये वर्ल्ड के one of the richest hedge fund manager में से एक है। 6.7 बिलियन डॉलर से ऊपर की इनकी नेटवर्थ है और साथ ही साथ 32 बिलियन डॉलर के ऊपर इन्होंने डोनेशन भी की हुई है। ऐसा नहीं है कि डोनेशन इन्होंने किसी सोशल कॉज के लिए की है, ये मेजरली खुद की ही ट्रस्ट को डोनेशन देते हैं। वो ऐसी ट्रस्ट है जो इनके थॉट प्रोसेस के सपोर्ट वाले लोग होते हैं उन्हें फंड करती है और इनके नेगेटिव थॉट प्रोसेस को फैलाने में हेल्प करती है। इनकी खुद की नेटिव कंट्री हंगरी ने स्टॉप सोरस नाम का एक लॉ भी निकाला हुआ है, क्योंकि ये इलीगल फंडिंग दे रहे थे अपनी ट्रस्ट के थ्रू अनडॉक्यूमेंटेड माइग्रेंट्स के लिए। तो ओवरऑल बात करी जाए, बिलियनियर आदमी है, पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा रहा है क्योंकि ऐसी इकोनॉमीज को ये टारगेट करते हैं जहां पे करेंसी शॉर्ट करते हैं और उसकी वजह से मेजर पैसा कमा लेते हैं। यहां पे एक नेचुरल क्वेश्चन जरूर आना चाहिए आपके दिमाग में कि इस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन का पर्सन का पर्पस है करेंसी को शॉर्ट करके पैसा कमाना। अगर करेंसी डेप्रिशिएट हो भी रही है तो इक्विटी शेयर मार्केट में उसका इंपैक्ट पड़ क्या रहा है? बहुत पड़ता है, ध्यान से समझिएगा। एक ऐसी इकोनॉमी जिसकी करेंसी डेप्रिशिएट हो रही है वहां पे फॉरेनर्स का पैसा लगाना अनफेवरेबल हो जाता है और मेजरली पैसा निकालने की कोशिश करते हैं, बिकॉज करेंसी डेप्रिसिएशन की वजह से उन्हें जो रिटर्न्स होते हैं वो कम हो जाते हैं और करेंसी का लॉस भी लेना पड़ता है। इसीलिए stock market पे तो इंपैक्ट बढ़ जाता है। पर क्या मैं इनकी बात से सहमत हूं? देखिए, मेजरली तो यह है खुद शॉर्ट करते हैं, बाद में आके नेगेटिव कमेंट देते हैं वर्ल्ड फोरम पे, एंड बिकॉज इनका एक पुराना ट्रैक रिकॉर्ड रह चुका है इनकी बात को तवज्जो दिया जाता है। पर क्या मैं इनकी बात से सहमत हूं? देखिए, मेरी पर्सनल ओपिनियन के अकॉर्डिंग इन्होंने इस बार पंगा गलत जगह ले लिया है। आप ही मुझे बताइए, वर्ल्ड में जितनी भी इमर्जिंग इकोनॉमीज है उसमें से सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट कौन है, सबसे ज्यादा ग्रोइंग कौन सी है, ऐसी कौन सी इकोनॉमी है जो इमर्जिंग इकोनॉमी हो वर्ल्ड में और जहां की पॉपुलेशन सबसे ज्यादा यंग हो, जहां पे सबसे ज्यादा स्मार्ट लोग हो, जहां पे सबसे ज्यादा ग्रोइंग जीडीपी हो और इन्फ्लेशन भी कंट्रोल पे हो और चीजें सारी की सारी इंफ्रा के रिलेटेड सपोर्ट में हो।
इंडिया के अलावा आपको दूसरा नाम मिलता नहीं है। और अगर हम इंडिया को ही शॉर्ट करने की बात करेंगे तो यहाँ पे मेरे हिसाब से इन्हें मुंह की खानी पड़ सकती है इस बार। आप में से काफी लोग बोल सकते हो कि अनंत आप इमोशनल होकर इंडिया के फेवर की बात कर रहे हो। देखिए, मैं इमोशनल तो हूं भी सही और इंडिया के फेवर की बात भी कर रहा हूं, पर फैक्ट्स के साथ कर रहा हूं। प्योर फैक्ट बताता है हमें, डेटा बताता है कि आज के दिन इंडिया सबसे ज्यादा ब्यूटीफुली प्लेस्ड है आने वाले पांच सालों में ग्रोथ से रिलेटेड। तो अगर इंडिया पांच सालों में इतना स्ट्रांग लग रहा है और एक रैंडमली पर्सन आके नेगेटिव कमेंट्स देगा तो मैं उसको ज्यादा तवज्जो नहीं दूंगा। यहां पे आप ये भी सोचिएगा कि हम इसकी बात भी इसलिए कर रहे हैं क्योंकि कई बार क्या होता है, लोग हमारे फियर को टारगेट करते हैं और जैसे ही हमारी बात होती है पैसों की, हमारा फियर बढ़ जाता है और हमें बहुत ज्यादा डर लगता है। यहां से मार्केट अगर सपोज करते हैं 500 पॉइंट भी टूट जाता है, हम बोलेंगे कि देखो भाई सोरस एक फॉरेन के आदमी ने हमें पहले ही बताया था, भागो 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 भागो। इस तरीके से मार्केट में काम नहीं होता है। एक पर्सन ने रैंडमली कुछ बोल दिया, उसके कहने ना कहने से इंडिया जैसी स्ट्रॉन्ग कंट्री को मेरे हिसाब से कोई फर्क नहीं पड़ता है। आपका क्या ओपिनियन है कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा। बाय the way, ये जो सोरस आदमी है ना, एक्चुअली बहुत इंटरेस्टिंग है। इस तरीके से मैनिपुलेट करता है चीजों को कि बड़ा इंटरेस्टिंग है इसके बारे में स्टडी करना। अगर आप कहेंगे तो इसके बारे में और डिटेल वीडियो बनाने की हम कोशिश करेंगे, पर इंडिया से पंगा महंगा पड़ेगा, यह है मेरी ओपिनियन। अब चलते हैं आज के पहले पार्ट में जिसका नाम है मार्केट टुडे।
कई बार स्कैमर्स की तरफ से आपको कमेंट दिया जाता है Invest Aaj For Kal के नाम से। सबसे पहले ये जितने भी कमेंट्स होते हैं ना तो वो हाईलाइटेड होते हैं, ना ही उनके सामने वेरीफाइड मार्क होता है। जो ओरिजिनल है उसके सामने हाईलाइट भी होगा और वेरीफाइड मार्क भी होगा। हम कभी भी आपको कमेंट में किसी भी प्रकार के नंबर शेयर नहीं करते हैं और बिटकॉइन या क्रिप्टो करेंसी के रिलेटेड कोई भी एडवाइस नहीं देते। इन सभी स्कैमर से बच के रहिएगा।
सबसे पहले इंडेक्स पर नजर डालते हैं। सेंसेक्स, Nifty, बैंक Nifty के साथ साथ मिड कैप इंडेक्स न्यूट्रल रहे। आज था एक ऐसा दिन जहां पे खून पीने वाला दिन था और यहां पे बोला जा रहा है कि इक्विटी शेयर मार्केट का टाइमिंग बढ़ा के साढ़े तीन से पांच बजे तक कर दिया जाएगा। क्या ये सही है नहीं है, अपनी ओपिनियन जरूर दीजिएगा। मेरे हिसाब से अगर टाइम को बढ़ाया जाता है तो हमारा as a trader and as an investor mental peace खराब होगा, मार्केट के वॉल्यूम्स खराब होंगे। तो मुझे पर्सनली मार्केट के टाइम बढ़ाने में एज सच कोई इंटरेस्ट नहीं है। I think जितना टाइम है सफिशिएंट है। आपका क्या ओपिनियन है आप बता सकते हो कमेंट्स में। सेक्टर्स की बात करें तो एनर्जी, पीएससी, इंफ्रा अच्छा परफॉर्म करे, पीएसयू बैंक, रियलिटी, आईटी थोड़ा सा अंडर परफॉर्म करे। आईटी का बाउंस बैक सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा मार्केट में कोई सी भी डेड कैट बाउंस आता है उसके लिए। 14 के आसपास है, विक्स काफी कंफर्टेबल है और आज के दिन मार्केट एक छोटा सा 125 पॉइंट की रेंज में काम करता रहा। लो बना 17,800 का, हाई बना 17,924 का और मार्केट इसके बीच में जिगजैग करता रहा और खून पीता रहा। ज्यादा कुछ नहीं था आज के दिन मार्केट में करने के लिए। बाय the way, इससे पहले हम फाइनल सेक्शन पे जाए, आपकी रेफरेंस के लिए पिन कमेंट पे एक बहुत स्पेशल वीडियो विद अलग पांडे सर लगा दिया है, देख लीजिएगा, बड़ा मजा आपको आने वाला है। यूएस फ्यूचर्स नेगेटिव थे जिस समय मार्केट ओपन हुआ था एंड क्लोजिंग तक भी। चलते हैं फाइनल सेक्शन पे जिसका नाम है एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम टुमारोज मार्केट।
जनरल मार्केट ट्रेंड न्यूट्रल में है, पुट कॉल रेशियो 0.88 के आसपास है। अभी पुट कॉल रेशियो की कोई भी इंपॉर्टेंस नहीं रह जाएगी क्योंकि दो दिन में है मंथली एक्सपायरी। अगर हम चले सीधा स्क्रीन पर और चेकआउट करें एफआईएस और डीआईएस का एक्शन, तो सबसे पहले आप चेकआउट कर सकते हैं। डीआईएस ने 86 करोड़ की परचेस करी थी ट्वेंटी फेब को और एफआईएस ने 158 करोड़ की सेल करी थी। ज्यादा बड़ा फिगर नहीं है। आज के इस वीडियो में मैं आपको ऑप्शन चेन भी दिखाने वाला हूं, तो चलिए सबसे पहले ऑप्शन चेन को भी समझ लेते हैं, क्योंकि हमारे सामने मंथली एक्सपायरी है, कुछ चीजें मैं आपको समझा सकता हूं, तो ये आप चेकआउट कर लीजिएगा। ट्वेंटी थर्ड फेब की मैंने एक्सपायरी चूज कर रखी है और Nifty का ऑप्शन चेन एनालिसिस हम करने वाले हैं। यहां पे आप चेकआउट करिएगा, सबसे पहले यहां पे आपको मेजर ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है सबसे पहले 18,000 के आसपास, मतलब मार्केट के लिए इस 18,000 के लेवल को क्रॉस करना डिफिकल्ट होगा। और अगर 18,000 के लेवल को मार्केट क्रॉस करता है तो फोर्स के साथ करेगा और एटलीस्ट 200 पॉइंट के रेंज के साथ क्रॉस करना पड़ेगा, वरना ये वापस से रेंज में आ जाएगा। इसकी सबसे ज्यादा चांसेस है बिकॉज जैसे ही हम 18,100 पे जाते हैं यहां पे भी हमें बहुत मेजर कॉल राइटिंग देखने को मिल रही है। अगर हम सपोर्ट की बात करें purely from expiry perspective, because यहां पे कोई भी मेजर ओपन इंटरेस्ट नहीं मिल रहा है, सीधा हमें मिल रहा है 17,500 के आसपास। मतलब मार्केट को अभी प्योरली ऑप्शन चेन एनालिसिस के बेसिस पे नेगेटिव साइड जाने की ज्यादा पॉसिबिलिटी है या फिर ज्यादा स्पेस ओपन है as compare to positive side, because positive side में बहुत अच्छी कॉल राइटिंग हो रखी है। ऑल्दो हमने आज के दिन कॉल अनवाइंडिंग यहाँ पे देखी है थोड़ी बहुत, but at the same time हमने पुट अनवाइंडिंग भी देखी है, तो इतना मेजर फिगर हमें नहीं दिख रहा है। तो मैंने रेंज आपको बता दी है 17,500 से लेके 18,000 के आसपास की हमारी एक्सपायरी की रेंज हो जाती है purely from option chain analysis. अगर हम Nifty की बात करें तो कल के दिन हमने बहुत सिंपल सी ट्रेड बनाई थी। अगर मार्केट गैप डाउन हो या फिर फ्लैट हो और उसके बाद 17,890 के लेवल को क्रॉस करे तो यहाँ पे हमारी ट्रेड कोई पॉजिटिव इनिशिएट हो रही थी और वो क्रॉस नहीं हुआ। कल के दिन भी एग्जैक्टली सेम सेटअप है, कभी भी मार्केट फ्लैट या फिर गैप डाउन ओपन होके नीचे से 17,890 के लेवल को क्रॉस करता है तो यहाँ पे हमारे लिए 100 पॉइंट की रेंज, 115 120 पॉइंट की रेंज ओपन हो जाएगी एंड पॉजिटिव ट्रेड इनिशिएट हो जाएगी। नेगेटिव ट्रेड कल के दिन भी हमारी थी 17,800 के नीचे और आज के दिन हमें 17,800 के नीचे कोई भी मेजर मोमेंटम नहीं मिला। तो अभी कल के लिए भी same exactly cut copy paste level है, 17,800 के नीचे प्राइस एक्शन मिलेगा तो यहां पे हमें शॉर्ट ट्रेड इनिशिएट हो सकती है। उससे पहले कोई भी शॉर्ट ट्रेड इनिशिएट नहीं होगी, बीच में हम कुछ भी नहीं कर सकते। इवन अगर हम बैंक Nifty की बात करें तो बैंक Nifty का लेवल बहुत सिंपल सा है। अब हमारे लिए पॉजिटिव ट्रेड का लेवल, बाय द वे कल के कोई से भी लेवल हिट नहीं हुए थे। अब अगर बात करें तो पॉजिटिव ट्रेड के लिए हमें जब तक मार्केट 41,000 आप राउंड फिगर में बोल सकते हैं, 41,000 के ऊपर कोई पॉजिटिव ट्रेड इनिशिएट होगी। अगर हम नेगेटिव ट्रेड की बात करें तो बहुत सिंपल सी रेंज है, हमारे को कभी भी मार्केट 40,400 500 बोल दीजिए to be on a safer side, 500 के नीचे जाता है तो 40,500 के नीचे नेगेटिव ट्रेड इनिशिएट हो सकती है। बैंक Nifty में हमेशा हमारा टारगेट अब एक्सपायरी तक रहना चाहिए 300 पॉइंट्स का टारगेट एंड 60 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस। ये perfect risk to reward ratio हो जाता है। अगले दो दिनों में अगर आपने चार ट्रेड ली या अदर चार ट्रेड ली, उसमें से दो या फिर एक भी सही हो गई, फिर भी आप पैसा कमा के निकल जाओगे अगर आपने ये risk to reward ratio maintain किया। और यहाँ पे एक मेजर मूव की भी चांसेस बन रहे हैं इस एक्सपायरी में, तो मजा आपको आ सकता है। मंथली एक्सपायरी है, थोड़ा ड्रामा एक्स्ट्रा हो सकता है, तो मार्केट में थोड़ा ध्यान से ही काम कीजिएगा। इवन मैं आपको रिलायंस की बताने की कोशिश करता हूं। रिलायंस ने एक बहुत प्यारा मूव दिया इंपॉर्टेंट सपोर्ट से। आपको याद होगा 2400 का हमने फाइनल सपोर्ट की बात करी थी, उसके बाद अब ये 2460 से लेके नीचे की साइड आप कह सकते हो 2410 इस लेवल के बीच में जिगजैग कर रहा है। अब इधर साइड जहां पे भी रिलायंस निकलेगा, ये आपको सबसे पहला इंडिकेशन दे सकता है कि मार्केट कहां पे जाने की कोशिश कर रहा है। ध्यान रखिएगा ऊपर की साइड 2460 के ऊपर पॉजिटिव मोमेंटम है एंड 2410 के नीचे नेगेटिव मोमेंटम हमें सिग्नल मिलेगा। अब अगर stocks की बात करें तो सबसे पहले हमें ध्यान रखना पड़ेगा कल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट स्टॉक है केईआई इंडस्ट्रीज। यहां पे ढाई दिन का फंडा भी अप्लाई हो रहा है, आज के दिन करेक्शन भी अच्छा हुआ है, तो अगर किसी ने रजिस्टेंस के पास आप कह सकते हो रफली 1730 के आसपास जो इसका प्रॉफिट बुकिंग जोन था, किसी ने एंट्री बनाई तो उसको परेशान भी किया, ढाई दिन का फंडा लग रहा है, इंपॉर्टेंट सपोर्ट 1630 के आसपास आ भी रहा है, तो ये हमारे लिए कल इंट्राडे पर्पस के लिए काफी इंटरेस्टिंग स्टॉक टू स्टडी हो जाता है। फाइनल इंपॉर्टेंट स्टॉक होगा कमिंस, जिसने एक मूव दिया, अब ये अपना पहला रिटेस्ट का लेवल पे आ रहा है जिसने इसने ब्रेकआउट दिया था। ये था इसका गैप अप के बाद ब्रेकआउट। इंपॉर्टेंट सपोर्ट है 1535 का, छोटा सा स्टॉप लॉस होना चाहिए, मेजर स्टॉप लॉस की जरूरत नहीं होती है। एक अच्छा प्राइस एक्शन दिखाने के बाद, एक अच्छा करेक्शन करने के बाद फाइनली इंपॉर्टेंट सपोर्ट के पास आ रहा है, तो इंट्राडे पर्पस के लिए पॉजिटिव साइड की ट्रेड के लिए ये फोकस में रह सकता है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करे बिना मत जाइएगा। Capsule class twenty six of Feb को होने वाली है, सीट्स फुल ऑलरेडी हो चुकी है, किसी भी समय किसी भी दिन वो बंद हो जाएगी। बहुत ही ज्यादा नॉमिनल कॉस्ट में हम ये कोर्स कर रहे हैं। अगर आप इसका पार्ट बनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में पहला लिंक आपको मिल जाएगा। Happy learning and I will see you very soon.